हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। जैसे आपको पता है कि हम, हम Mechanical properties of fluids पे डिस्कशन कर रहे हैं और Mechanical properties of fluid में देखिए बेटा कि हम फिफ्थ लेक्चर पे हैं। इसके पहले के चार लेक्चर्स का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जो नए हैं उन्होंने उनका भी यूज करके यहाँ तक आने की कोशिश कीजिए। तो आज का लेक्चर हमारा बहुत ही इजी और बहुत ही छोटा लेक्चर रहेगा बेटा, जिसमें हम दो इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। That one instrument is called as mercury borometer, जिसे torricelli नाम के एक इटालियन साइंटिस्ट ने तैयार किया था। हाँ, नाम बहुत ही, जिसे कह सकते हैं हम, अलग टाइप का नाम है क्योंकि हमारे इधर का नाम नहीं है, इटालियन नेम है। And, uh, the name is Torricelli, Ivan Torricelli इनका नाम था। और इन महाशय ने ऐसा एक डिवाइस क्रिएट किया था। ये वो डिवाइस है कि जिस डिवाइस से हम क्या पता कर सकते हैं, एटमॉस्फेरिक pressure की वैल्यू पता कर सकते हैं। और इसे इन्हें सबसे पहले इन्होंने क्या किया था, कैलकुलेट किया था। और फिर बाद में pressure डिफरेंस कैलकुलेट करने के लिए एक डिवाइस हो-, यूज होता है और उस डिवाइस को कहा जाता है open tube manometer. अब ये बहुत ही ज्यादा कुछ रॉकेट साइंस वाले इंस्ट्रूमेंट्स तो है नहीं और बहुत बड़े-बड़े इंस्ट्रूमेंट्स भी नहीं है, लेकिन बेटा शॉर्ट नोट्स के लिए exam में बहुत बार mercury borometer भी आ चुका है और open tube manometer भी आ चुका है। मैं आपको पहले से ही बता दूं कि हमारा जो Mechanical properties of fluid है वो तीन सेक्शंस में डिवाइडेड है। पहला सेक्शन है इट इज अबाउट pressure, दूसरा सेक्शन है it is about surface tension और तीसरा सेक्शन है अबाउट विस्कोसिटी। अबाउट विस्कोसिटी। तो बेटा आज का ये जो हमारे दो टॉपिक्स है, छोटे-छोटे टॉपिक्स है, ये pressure के डिवीजन के सबसे आखिरी टॉपिक्स है। इसके बाद में हम कौन सा टॉपिक शुरू करेंगे, सरफेस टेंशन शुरू करने वाले हैं। और उसके बाद में हम क्या देखेंगे, विस्कोसिटी। अब exam के हिसाब से ये तो बड़ा टॉपिक है, पूरा चैप्टर ही थोड़ा सा बड़ा है और इनका डिटेल एनालिसिस में थियोरेटिकल पार्ट में बहुत ज्यादा क्वेश्चन शॉर्ट नोट ओरिएंटेड इसके आएंगे। तो छोटे-छोटे ही क्वेश्चन है, अब तक तो आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं है। सबने तो होमवर्क भी बहुत लोगों ने भेजा है। जो नए हैं बेटा वो जिनको जिनको होमवर्क भेजना है मुझे व्हाट्सएप नंबर पूछिए, मैं बताऊंगा कमेंट सेक्शन में। तो आप उस, उस पे हमें क्या कर सकते हैं, अपना होमवर्क भेज सकते हैं। तो बेटा क्या करते हैं, Mechanical properties of fluid का ये छोटा सा जो पार्ट है दैट इज mercury borometer, उसको एक बार पढ़ लेते हैं। मैं बस लिखूंगा फिर बाद में आपको समझा के बोलूंगा, इजीली हो जाएगा। हम इसका क्या करेंगे, डिटेल एनालिसिस करेंगे। पहले mercury borometer by Torricelli and then open tube manometer, दोनों भी छोटे छोटे टॉपिक्स है। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं पहले mercury borometer से।
तो चलिए बेटा पढ़ते हैं mercury borometer के बारे में। बिल्कुल इधर टेंशन मत लीजिए, मैंने छोटे से टॉपिक्स में पहले theory लिखी है, बाद में हम इसका छोटा सा एक इक्वेशन भी तैयार कर लेंगे, लेकिन मैं आपको एक इंस्ट्रूमेंटल सेटअप्स के जरिए mercury borometer का यूज बताऊंगा। देखिए हमारे पास एक ग्लास भी आ गया और मेरे पास एक बॉल भी आ गया। अब देखिए इधर भी एक वेसल है, वो समझ लीजिए ये हमारा वेसल है, ये ग्लास है, समझ लीजिए ये ट्यूब मेरा ग्लास करके क्या हो जाएगा, यूज हो जाएगा। तो सबसे पहला पॉइंट हम पढ़ लेंगे, बाद में मैं बोर्ड को थोड़ा सा टेढ़ा कर सकता हूं कि borometer is a device which is use to measure atmospheric pressure. कौन सा डिवाइस है? It is use to measure atmospheric pressure. अब आप ध्यान देना डायग्राम के ऊपर, और मैं क्या बोल रहा हूं इसके ऊपर जो लिखा है उसमें बाद में हमें देखना है। अब आप यहां पे देखिए, यहां पे दो चीजें हैं। एक ग्लास ट्यूब समझ लीजिए, this is my glass tube, और वो ग्लास ट्यूब समझ लीजिए एक मीटर की है पूरी। इसमें मैंने क्या कर लिया, पूरे कंप्लीट यहां एज तक मर्क्यूरी भर लिया है। मर्क्यूरी बताया आपको, मर्क्यूरी यहां तक एज तक भर लिया। एक बाउल है मेरे पास, वेसल है, डिश है, जिसमें थोड़ा सा मर्क्यूरी है, और मैंने क्या कर लिया कि इस ट्यूब को इस बॉल में इन्वर्ट कर दिया। क्या क्या समझ में आ गया? यहां तक उसको भरा था, यहां तक भरा था पूरा मर्क्यूरी से, और मर्क्यूरी से भरने के बाद में उसे टोटली हमने बॉल में क्या कर लिया, इन्वर्ट कर दिया। अब क्या होगा, आप समझ सकते हैं कि थोड़ा सा मर्क्यूरी यहां से क्या होगा, नीचे गिरेगा। गिरेगा कि नहीं? थोड़ा सा मर्क्यूरी तो नीचे गिर सकता है। फिर समझ लीजिए ऐसा पकड़ लिया तो थोड़ा मर्क्यूरी क्या हो जाएगा, नीचे। ये पूरी अंत, नीचे तक है बैठी हुई, पूरी है। तो थोड़ी सी इधर से मर्क्यूरी की लेवल क्या हो जाएगी बेटा, कम हो जाएगी। अगर मर्क्यूरी की लेवल कम हो जाएगी तो यहां पे, यहां से मर्क्यूरी की लेवल कम हो गई ना। अब यहां पे पहले एयर नहीं थी, क्या था, मर्क्यूरी था। अब मर्क्यूरी वहां से चला गया, यानी अब क्या बचा, सिर्फ मर्क्यूरी की वेपर्स बची हैं वहां पे। अगर वहां पे सिर्फ मर्क्यूरी की वेपर्स अगर बची हैं तो वहां पे एयर नहीं है, और उस एरिया को torricelli ने कहा कि ये क्या क्रिएट हो गई, यहां पे vacuum क्रिएट हो गई। हाँ, इस vacuum का यूज करके उन्होंने बोरोमीटर से एटमॉस्फेरिक pressure निकाला, वो मैं इसके बाद में लिखूंगा, लेकिन अभी जो मैंने आपको बताया वो मैंने यहां पे लिखा है पूरा कि हमने क्या क्या किया है कि एटमॉस्फेरिक pressure निकालने के लिए torricelli साहब ने क्या किया कि एक पूरी ग्लास ट्यूब है, ग्लास ट्यूब में मर्क्यूरी पूरा भर दिया, भरने के बाद में उसे इन्वर्ट कर दिया in any type of dish, और डिश में हुआ क्या, तो डिश में थोड़ी लेवल क्या हो गई, कम हो गई, और लेवल जैसे कम हो गई तो ऊपर क्या क्रिएट हो गया, vacuum क्रिएट हो गया। एक बार इसे पढ़ लेते हैं, फिर बाद में क्या हो सकता है, आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, लिख लेना, और इसके बाद का मैं टॉपिक इस पे क्या कर सकता हूं, लिख सकता हूं। तो देखिए क्या लिखा था कि mercury borometer is a device which is used to measure atmospheric pressure. Atmospheric pressure is a weight of air column per unit area at that point. देखिए बेटा, हमेशा आंसर लिखने के लिए इंट्रोडक्शन लिखना आंसर का बहुत ही नेसेसरी है। तो mercury borometer के बारे में लिख रहे हैं, तो mercury borometer का बेसिक फंक्शन हमने लिख लिया, it is use to measure atmospheric pressure. और एटमॉस्फेरिक pressure के बारे में भी एक लाइन लिख दी। क्या है atmospheric pressure? It is a pressure of और it is a weight of air at that particular point. अब क्या हो गया, Italian scientist Torricelli devised for first time method of measuring atmospheric pressure by mercury borometer. उन्होंने पहली बार लिखा। अब फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ ये हमारे आंसर के पॉइंट है जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। फोर्थ पॉइंट पे हमने क्या बताया कि in mercury borometer a long glass tube of about 1 metre length and 1 centimetre diameter is filled with mercury completely and it is placed, समझ लीजिए ये थी, it is filled with mercury completely and it is placed invert, it is placed inverted in a small dish of mercury as shown in figure and as shown in demonstration. हो गया, तो दोनों तरफ आ गया। The level of mercury lowers as it spills into the dish. Level क्या हो रही है उसकी, कम हो रही है। A gap is created between surface of mercury in glass tube and its closed end. ये सरफेस ऑफ मर्क्यूरी अंदर का यहां तक आया समझ लीजिए, और ये क्लोज्ड एंड है, इसके बीच में क्या क्रिएट होगी, गैप क्रिएट होगी, और उस गैप को कौन सी vacuum कहा गया, Torricelli's vacuum कहा गया। अब वहां पे एयर नहीं है। अब हमारे पास डायग्राम में क्या क्रिएट हुआ देखिए, डायग्राम में हमारे पास इधर तैयार होगी vacuum, ये हो गया पॉइंट ए, ये सी दोनों पॉइंट कंसीडर कर लिया क्योंकि ये दोनों साइड पे कहां पे है, सेम अमाउंट ऑफ स्ट्रक्चर पे है। B it is inside the tube. अब इसका करना क्या है, इसके बाद में हम क्या लिखेंगे एटमॉस्फेरिक pressure के लिए, तो आप इसे लिख लीजिए बेटा जल्दी से, मैं आगे बढ़ता हूं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में लिख लेना, नहीं तो फिर अगल, अगली बार देखेंगे तो और भी ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा और तब लिख लेना। हो गया समझ में? तो आगे बढ़ता हूं मैं। अब ये मैं पूछ लेता हूं कि अब हम कहां तक आए हैं, हमने यहां पे क्या क्रिएट कर लिया, Torricelli's vacuum क्रिएट कर लिया। अब मैं सेवंथ पॉइंट से यहां पे लिखूंगा। देखिए अब मैं बहुत शांति से इसे समझाने वाला हूं। अब हमने सबसे पहले क्या कर लिया था, ये था हमारा Torricelli's vacuum. अब बेटा पॉइंट ए जो है वो vacuum के एग्जैक्टली कैसे है, नीचे है। अब vacuum के नीचे है तो पॉइंट ए का pressure कितना आ जाएगा हमारा, जीरो। अब हम एक्सप्रेशन पे हैं तो पॉइंट ए का pressure हमारा कितना आ गया, zero. Therefore pressure at point A is equals to क्या हो गया, जीरो। हम क्या करने वाले हैं, हम हर एक पॉइंट का pressure डिस्कस करेंगे। तो पॉइंट ए का pressure जीरो आ गया, ये आ गया समझ में।
है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए बेटा कि पीए क्या हो गया, जीरो आ गया। अब पीए जीरो आ गया, उसके बाद में चलते हैं पॉइंट सी पे। पॉइंट सी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो ट्यूब के बाहर है। अब ट्यूब के बाहर है, दोनों तरफ है सेम स्ट्रक्चर पे। अब इसके ऊपर तो कुछ भी नहीं, इसके ऊपर तो सीधी सीधी क्या है, एयर है। तो इस पे जो अप्लाई हो रहा है pressure वो प्योरली एटमॉस्फेरिक pressure है, उसे पीओ कह सकते हैं। सी पे हमारा क्या एक्ट हो गया, एटमॉस्फेरिक pressure. आ गया समझ में? तो सी है, बट देखिए सी और बी एक ही लेवल पे है। सी और बी कैसे लेवल पे है, एक ही लेवल पे है। तो एक ही लेवल पे अगर है, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे है, तो उन दोनों का pressure भी कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए। लेकिन देखिए ये जो सरफेस है, समझ लीजिए बोर्ड, व्हाइट बोर्ड सरफेस है, यहाँ पे एक पॉइंट कंसीडर कर लिया, यहाँ पे एक पॉइंट कंसीडर कर लिया। अब दोनों का pressure, दोनों पे एयर कैसी रहेगी, सेम ही रहेगी ना। तो दोनों का pressure, pressure भी कैसा है, सेम है। तो PC is equals to हम क्या लिख सकते हैं, पीबी, और पीबी पे भी कौन सा pressure कह लिया मैंने, एटमॉस्फेरिक pressure. अब हमारा काम बन गया कि हमने ये तो पता चल गया हमें कि हमें पॉइंट बी के ऊपर का pressure निकालना है जो एटमॉस्फेरिक pressure है। आ गया समझ में कि पॉइंट बी के ऊपर का हमें एटमॉस्फेरिक pressure निकालना है। अब पॉइंट बी के लिए एक फॉर्मूला लग सकता है जो हमने सेकंड लेक्चर में पढ़ा था। मैंने कहा था आपको कि इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो आखिरी में हम यूज करेंगे एक बार। अब सेकंड लेक्चर में हमने कौन सा फॉर्मूला पढ़ा था कि pressure एट डेप्थ डी। अब यहाँ पे डेप्थ कह सकते हैं हम, समझ लीजिए दिस इज डेप्थ एच, ये एच height पे कैसा है, नीचे है पॉइंट। अगर point B it is at depth H, तो फॉर्मूला क्या लगेगा यहाँ पे, PB is equals to PA plus H D G के जगह, जगह डी हम डेंसिटी नहीं रो लिखते हैं, एच रो जी आ गया। पीए ऊपर का pressure plus H rho G, second lecture का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है इसकी, तो एक बार देख लीजिएगा ये फॉर्मूला हमने कैसे डिराइव किया था, हमने यहाँ पे तैयार कर लिया था, याद है आपको, तीन डायग्राम वाला एक्सप्रेशन, बड़ा एक्सप्रेशन था। तो PB is equals to PA plus rho H G. अब हमने क्या किया, पहले PA is equals to क्या प्रूव कर लिया, जीरो प्रूव कर लिया। PB is equals to atmospheric pressure prove कर लिया। तो ये सब अगर हम सब्स्टिट्यूट कर लेंगे तो atmospheric pressure is equals to हमारे पास फॉर्मूला कितना आ गया, H rho G, where H is height of, height of rise in the tube. Mercury कितना ऊपर जाता है उस पर डिपेंडेंट है that what will be the atmospheric pressure at that particular point. Acceleration due to gravity पे तो डिपेंडेंट है ही, डेंसिटी ऑफ मर्क्यूरी तो सब तरफ सेम ही रहेगी, पर टोटली डिपेंडेंट कहां पे है, समझ लीजिए पोल्स और इक्वेटर है। तो पोल्स और इक्वेटर पे जहां पे height ज्यादा हो गई मर्क्यूरी के अंदर तो वहां का एटमॉस्फेरिक pressure कैसा है, ज्यादा है। जहां पे कम हो गई तो वहां का एटमॉस्फेरिक pressure कैसा है, कम है। आगे आपको समझ में? तो एक बार क्या लिखा है एक बार फिर से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमने क्या कहा था कि एक ट्यूब भर लीजिए मर्क्यूरी से, उसे इन्वर्ट कर दीजिए किसमें, एक बॉल में। अब बॉल में भी क्या भरा है हमने, मर्क्यूरी था थोड़ा सा, तो उधर से क्या हो गया, वो स्पिल हो गया, यहां से वो बाहर निकल गया। अब बाहर निकलते ही इधर क्या क्रिएट होगी, vacuum क्रिएट होगी। vacuum अगर क्रिएट होगी तो पीए इज इक्वल्स टू क्या बन गया, जीरो, क्योंकि उसके ऊपर एयर ही नहीं है, एटमॉस्फेयर ही नहीं है।
तो इधर आ गया हमारा P A is equals to zero, it is below vacuum. आ गया समझ में? तो सी हॉरिजॉन्टल लेवल पे एयर के नीचे रहने वाले पॉइंट है, तो इन पे कौन सा pressure एक्ट हो रहा है, एटमॉस्फेरिक pressure. बी और सी सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे, तो इस पे भी सेम pressure एक्ट होगा। हमें ये निकालना है। हमने ये प्रूव कर दिया कि वो अंदर ट्यूब के अंदर भी एटमॉस्फेरिक pressure है, वो किस पे है, बी पे है। और फिर height का फॉर्मूला लगा के P A is equals to H rho g, वो फॉर्मूला लगा के हमने क्या निकाल लिया, H is height, rho is rho is density and g is acceleration due to gravity. बेटा ये आखिरी में लिखना पड़ेगा कि हमने क्या कर लिया, बोरोमीटर निकाल लिया। आ गया समझ में बोरोमीटर बेटा? तो बोरोमीटर अगर समझ में आ गया होगा तो हम अब क्या कर सकते हैं, हम इस पे से एक और छोटा सा टॉपिक है, कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए, तब तक हम जनरल डिस्कस करते हैं कि एक छोटा सा टॉपिक रहता है जिसे कहा जाता है open tube manometer. वो भी एक टॉपिक है, जैसा हमने इसकी शॉर्ट नोट बनाई उसकी एक बार शॉर्ट नोट बना लेते हैं ताकि आखिरी पॉइंट भी हमारा क्या हो जाए, कवर हो जाए और एक भी टॉपिक फिर छूटेगा नहीं सिलेबस का। तो इसे भाई उसके नहीं भी पढ़ाया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वो टेक्स्ट बुक में ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। बट बेटा हमारा काम है कि सब चीजें देखना चाहिए, हर चीज की डायग्राम, हर चीज का फंक्शन हमें पता होना चाहिए। अगर आपको ये फॉर्मूला पता हो गया तो अगला फॉर्मूला भी ज्यादा नहीं है। और हमारे padhai के लिए अगर तीन चार मिनट ज्यादा जाते हैं तो कोई बुरा सौदा नहीं है। तो हम पढ़ लेते हैं एक बार, इसे मैं पूछ लेता हूं एक बार, और हम कहां पे जाएंगे फिर इसके बाद में मोनोमीटर पे जाएंगे। तो सब पढ़ रहे हैं कि नहीं बेटा? पढ़ते रहिए, पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। आ गया समझ में? तो चलिए पढ़ चलते हैं हम open tube manometer की तरफ। चलिए open tube manometer के बारे में बात करते हैं। अब ये यूट्यूब का डिवाइस है। अब यूट्यूब यानी कौन सा, ये अपना चल रहा है वो यूट्यूब नहीं, ये हमारी यूट्यूब है, ये यू शेप की है, तो इसे कहा जाता है यूट्यूब। अब डायग्राम बहुत इजी है, हमने क्या कर लिया, it is a device which is used to measure pressure difference. देखिए डी है, इसमें ये कंटेनर है जिसमें हम कह सकते हैं कि गैस भरा है। अब इस गैस का भी हमें क्या करना है, pressure डिफरेंस क्या करना है, कैलकुलेट करना है। समझ लीजिए ये डी है। अब हमने यूट्यूब कनेक्ट कर ली। अब इस यूट्यूब का भी एक स्पेशलाइजेशन स्ट्रक्चर देखिए, इसका एक एंड ओपन है बेटा, खुला एंड है ये, ये एंड कैसा है, खुला है। अब इस ओपन एंड से हम क्या कर सकते हैं, इसमें लिक्विड भर सकते हैं। अब हम लिक्विड भर लेंगे। लिक्विड भरेंगे कैसा, तो वाटर के जैसा हमने लिक्विड इसमें क्या कर लिया, भर लिया। अब वो लिक्विड चला गया, ऐसे अंदर गया, यहां से गया इस यूट्यूब के जरिए यहां तक, समझ लीजिए यहां तक आया। अब हमने ऐसा लिक्विड हमें भरना है कि जो लिक्विड एक डिफरेंस तैयार कर दे height का। यहां से भर लिया ना। अब आप लोग, आप लोग कहेंगे कि सर इसमें पैराडॉक्स फॉलो नहीं होगा क्या? तो पैराडॉक्स फॉलो होगा ना बेटा, लेकिन पैराडॉक्स के लिए दो अलग अलग कंटेनर भी तो जरूरी है। यहां पे तो एक ही कंटेनर चल रहा है, आ गया समझ में? तो ये ऐसा हमने पानी उसमें भर लिया। अब इस पानी से क्या करेंगे, अब हमने तीन पॉइंट, दो पॉइंट्स हमें कंसीडर कर लेने हैं। हम एक पॉइंट कंसीडर कर लेंगे पॉइंट are, जो कहां पे है, it is point on open surface. ये सरफेस ओपन है कि नहीं, तो इस पे जो एक्ट हो रहा है pressure, वो कौन सा pressure रहेगा, एटमॉस्फेरिक pressure रहेगा। एक पॉइंट कंसीडर कर लेंगे हम, पॉइंट टी जो यहां पे है। अब ये पॉइंट टी कहां पे है, expose to the pressure of gas within the container. इस कंटेनर से जो pressure है वो इसे एक्सपोज हो गया है, और इस एग्जैक्टली टी के सामने at its horizontal level in open arm of tube but at same level of T, ऐसी जगह पे एक और पॉइंट हमने कंसीडर कर लिया है एस, और एस और आर इनमें हमने डिफरेंस कितना कर लिया, एच कर लिया। तो आपको समझ में आ गया तीन पॉइंट हमने क्या कर लिए। ये हमारा मोनोमीटर हो गया। सिंपल सा डिवाइस है, बिल्कुल भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड डिवाइस नहीं है। ये क्या है, it is a device which is use to measure pressure difference. It consist of a U tube, ये यू ट्यूब है, partially filled with low density fluid. Low density fluid इसलिए यूज करते हैं कि उसकी height राइज होने में ज्यादा टेंशन नहीं होता है। तो ज्यादा अगर हम हार्ड डिवाइस कर, हार्ड लिक्विड यूज कर लेंगे तो उसमें वो प्रॉब्लम्स हो गए कि जो राइज ही नहीं होगा। तो it consist of a U tube partially filled with low density fluid. It may be used as kerosene और water. One arm of U tube is open to the atmosphere and another is connected to D. अब डी क्या है? D is a system whose pressure is to be measured. इसका हमें कैलकुलेशन करना है। तो ये हमारी डी हो गई। अब हम यहां पे क्या कह रहे हैं कि हमने तीन पॉइंट कंसीडर कर लिए। एक पॉइंट है R which is open to the surface, जिसका pressure है पीओ, एटमॉस्फेरिक pressure. ये आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसके बाद में मैं इसे पूछ के हम इक्वेशंस लिखना चालू करेंगे पॉइंट नंबर फाइव। तो हम क्या कर रहे हैं कि consider PO, it is the atmospheric pressure. T क्या हो गया? T, it is exposed to the pressure of gas which is in container, and S, T के समांतर, टी के एग्जैक्ट लेवल पे, height पे, बट कौन से आर्म में है? ओपन आर्म में। आ गया बेटा समझ में? ये हमें कहना है। अब इन तीनों पॉइंट का करना क्या है, तो इन तीनों पॉइंट को मिला के हम pressure निकालेंगे। पोस्ट दुए तो इसे भी लिख लीजिए एक बार। तो देखिए हम क्या कह रहे हैं। अब अब हमारे पास एस था, एस height पे नीचे है, डेप्थ का इक्वेशन यहां पे लग गया। तो pressure at S can be represented as P S is equals to PO plus H rho G. H क्या है? H is the height of liquid column about S. S and T are at same level, therefore P S is equals to क्या बन गया? पी टी। दोनों के pressure कैसा रहेगा? सेम। अब पास्कल ने क्या कहा था? Pascle's लॉ तो आएगा ही ना, क्योंकि कंटेनर तो सेम ही है, मैंने पहले ही बोला था। अकॉर्डिंग टू Pascle's लॉ सब तरफ pressure क्या रहेगा? सेम रहेगा। और एक एक आर्म का pressure बोलते हैं।
Pressure कैसा है? सेम। तो डी में जो pressure है वही pressure कहां पे है? टी पे है। समझ लीजिए डी का pressure हम कह लेंगे डी का pressure है पी, जो हमें पता नहीं है। तो डी का pressure है पी और टी का pressure है पीटी, बट ये दोनों pressure कैसे है? सेम है, ये हम कह सकते हैं, क्योंकि पास्कल ने क्या कहा था? That pressure will same, will remain same throughout the liquid. तो P इज इक्वल्स टू क्या बन गया? पीटी। ये तीन इक्वेशंस को हम अगर मिला दें तो पीएस के जगह के हम क्या लिख सकते हैं? पीटी लिख सकते हैं, और पीटी के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं? पी लिख सकते हैं। Therefore P is equals to PO, कौन सा pressure? Atmospheric pressure, plus H rho, क्या बन गया? जी बन गया। बट हमें ये तो निकालना नहीं था, हमें क्या निकालना था? Pressure डिफरेंस निकालना था। तो pressure डिफरेंस तो इजीली निकल जाएगा ना। Pressure डिफरेंस क्या बनेगा? P minus PO is equals to H rho G, and thus manometer क्या देता है? Gives us pressure difference. Manometer gives us pressure difference in container, जिसे गॉज pressure भी कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? गॉज। गॉज pressure का मतलब क्या होता है? गॉज pressure यानी क्या है बेटा? Pressure difference, difference between pressure of container and atmospheric pressure, उसे कहा जाता है गॉज pressure. आ गया समझ में? तो हमने निकाला कैसे था? हमने बस तीन पॉइंट्स का pressure कंपेयर कर लिया और आंसर निकाल लिया। बहुत ही आसान टॉपिक है। इसके बाद में एक टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, तो इस पे जरा ध्यान दीजिएगा। ये आपको समझ में आ ही गया होगा, बहुत ही आसान टॉपिक था। तो बेटा पढ़ते रहिए, होमवर्क मुझे लिख के भेजते रहिए। जिनको नंबर नहीं पता है वो नंबर पूछे बेटा, कोई बेझिझक पूछे, कोई टेंशन नहीं है, मैं नंबर बताऊंगा। और सिर्फ व्हाट्सएप पे, जो बाहर गए हो कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप का नंबर है वो, तो कॉल का भी नंबर वही है, एक ही नंबर है। बट अगर हम व्हाट्सएप पे बात करेंगे तो डिटेल में हम क्या कर सकते हैं, एज ए टेक्स्ट कर सकते हैं। तो जिन्हें होमवर्क भेजना है वो नंबर पूछिए। बाकी बेटा पढ़ते रहिए, साल भर मैं पढ़ाता रहूंगा, रोज एक टॉपिक आएगा, रोज नया वीडियो आएगा। कल हम दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे। Thank you.